नमस्कार, मैं डॉक्टर संजीवनी शीतल टोंगसे संजीवन गर्भ संस्कार में आपका स्वागत करती हूँ। नौ महीने की गर्भावस्था के समय गर्भवती के शरीर में काफ़ी सारे बदलाव आते हैं। उन बदलावों में से एक बदलाव स्किन पर भी दिखाई देता है। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ stretch marks की। स्ट्रेच मार्क यहाँ स्किन पर एक तरह के निशान होते हैं। काफ़ी सारी गर्भवती महिलाएं स्ट्रेच मार्क की वजह से परेशान होती है। pregnancy के दौरान त्वचा में खिंचाव आने के कारण पेट के निचले हिस्से तथा बाजू, पैर, पीठ और कुल्लों पर Stretch Marks आ जाते हैं। शरीर में हार्मोनल चेंजेस के कारण कोलेजन और इलास्टिन के टूटने से स्ट्रेच मार्क डेवलप हो जाते हैं। जब गर्भावस्था की दूसरी और तीसरी तिमाही होती है तब यह स्ट्रेच मार्क दिखते हैं। वैसे तो स्ट्रेच मार्क की कोई तकलीफ नहीं होती है, बट यह दिखने में अच्छे नहीं दिखते, इसीलिए स्ट्रेच मार्क से छुटकारा पाने की कोशिश हर गर्भवती करती है। चलिए आज हम इस वीडियो में Stretch Marks को आने से कैसे रोका जाए तथा Stretch Marks आने के बाद कैसे उन्हें मिटाया जा सकता है, क्या उपाय आपको करने हैं ताकि आप स्ट्रेच मार्क से छुटकारा पा सके, यह जानेंगे तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। यदि आपकी पहली गर्भावस्था है तो स्ट्रेच मार्क पाँचवें महीने से आना शुरू हो सकते हैं। जैसे जैसे शिशु का वजन और आकार बढ़ने लगता है वैसे वैसे पेट का भी आकार बढ़ता है और स्ट्रेच मार्क आने लगते हैं और त्वचा में खिंचाव होने लगता है। इसके कारण खुजली की समस्या भी होती है और यदि आप खुजली करती है तो उसके कारण यह स्ट्रेच मार्क आ जाते हैं। इसीलिए ध्यान रखें, चौथे महीने के आखिरी में या पाँचवें महीने के शुरू से आपको पेट पर कोकोनट ऑयल अप्लाई करना है, जिससे आपकी स्किन मॉइस्ट रहेगी और खुजली भी नहीं होगी। यह उपाय करने से स्ट्रेच मार्क से कुछ हद तक बचा जा सकता है। और यदि ऑलरेडी स्ट्रेच मार्क आ गए हैं तो आपको कुछ घरेलू उपाय आप कर सकती है, जिन्हें करने से आपको स्ट्रेच मार्क से छुटकारा मिल सकता है। कौन-कौन से उपाय हैं, चलिए देखते हैं। पहला उपाय विटामिन ई। विटामिन ई त्वचा के लिए बहुत अच्छा होता है। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स स्किन के कोलेजन को डिस्ट्रॉय होने से बचाता है। इसलिए आप विटामिन ई कैप्सूल को फोड़ के कोकोनट ऑयल में मिक्स करें और उस तेल से आप मालिश करें। यह तेल स्ट्रेच मार्क को कम करता है और यदि आप विटामिन ई का उपयोग अच्छे से करें तो यह Stretch Marks को दूर करने में काफ़ी मददगार भी साबित हो सकता है। दूसरा उपाय है बादाम तेल से मसाज। जैसे मैंने शुरू में कहा, त्वचा का खिंचाव कम करने के लिए आप कोकोनट ऑयल अप्लाई कर सकती है या आप बादाम, एरंडी, जैतून का तेल भी इस्तेमाल कर सकती है। मसाज करने के लिए एक छोटा बाउल ले और उसमें थोड़ा सा तेल ऐड कर ले।
आप उस तेल को पेट पर या जिस जगह पर स्ट्रेच मार्क आए हैं उन stretch marks के निशान पर लगातार हल्के हाथों से 20 से 25 मिनट तक मालिश करते रहे। यह मालिश आप रात को सोने के पहले और सुबह नहाने के पहले कर सकती है। इस तरह से मालिश करने से धीरे-धीरे stretch marks के पड़े निशान कम हो जाएंगे। तीसरा उपाय, स्ट्रेच मार्क को कम करने के लिए आप नींबू के रस का इस्तेमाल भी कर सकती है। नींबू में विटामिन सी और एसिड होता है, इसके कारण यह stretch marks को कम करने में मदद करता है। इसके लिए आप नींबू के रस को स्ट्रेच मार्क वाले भाग पर अप्लाई करें और इसे 10 मिनट तक छोड़ दें। सूखने के बाद 10 मिनट के बाद उसे गुनगुने पानी से साफ कर ले। इसे भी stretch marks को कम करने में मदद मिलती है। चौथा और एक आसान उपाय जो आप कर सकती है वह है कॉफ़ी और एलोवेरा को मिलाकर एक पेस्ट बनाएं और उसे 5 मिनट तक स्ट्रेच मार्क पर लगाकर हल्के हाथों से मालिश करें और फिर 10 मिनट तक उसे वैसे ही छोड़ दे। फिर साफ पानी के साथ उसे अच्छे से धो लें। धोने के बाद मॉइस्चराइज़र लगा दे। ऐसा हफ्ते में 2 बार ऐसे महीने में आप कर सकती है। 2 से 3 महीने रेगुलर करें, आप देखेंगे आपके स्ट्रेच मार्क काफ़ी हद तक फेंट हो गए हैं। पांचवा उपाय है अंडे का सफ़ेद भाग अलग करके उसे अच्छी तरह से फेंट ले, फिर उसे स्ट्रेच मार्क पर लगाए। अच्छी तरह से सूखने के बाद ठंडे पानी से उसे धो ले और फिर जैतून या बादाम का तेल अप्लाई करें। अभी जो मैंने उपाय बताए हैं वो आसानी से आप कर सकती है, जो कि बिल्कुल सुरक्षित है। लेकिन हर किसी की स्किन अलग-अलग प्रकार की होती है और सेंसिटिविटी भी अलग-अलग होती है। इसीलिए जो पदार्थ आप यूज़ कर रही है उससे यदि आपको एलर्जी है तो उसका प्रयोग ना करें। वैसे तो मार्केट में काफ़ी सारे anti stretch mark cream available होती है, लेकिन ध्यान दें कोई भी केमिकल्स युक्त क्रीम आपको नहीं यूज़ करनी है, क्योंकि यह शिशु के लिए और आपके स्किन के लिए डेंजरस हो सकती है। तो बताए गए घरेलू उपाय आप आसानी से कर सकती है। तो यह था स्ट्रेच मार्क से रिलेटेड जो उपाय आप घर पे कर सकती है। इसके अलावा आप गर्भावस्था में आपके शिशु को सुंदर, सुदृढ़, तेजस्वी और सद्गुणों से परिपूर्ण बना सकती है और ये 9 महीने का जर्नी आनंददायी भी बन जाता है गर्भ संस्कार से। जी हाँ, गर्भ संस्कार करने से आप मनचाहे गुणों से युक्त आपके संतति को डेवलप कर सकती है। नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी है, वहाँ पे जाके डाउनलोड करें संजीवन गर्भ संस्कार ऐप और घर बैठे ही बनिए extraordinary mom of extraordinary baby. तो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, एंजॉय करें pregnancy का हर क्षण संजीवन गर्भ संस्कार के साथ। धन्यवाद।